आज भी हमारे देश में बहुत से गूपाला कैसे हैं जो घाटे में गूपालन कर रहे हैं और बहुत से किसानों की गूशालाएं बंद होने की कागार पे हैं ये वीडियो को अंत तक देखने के बाद आपके अंदर एक नया लक्ष जागरित होने वाला है और आपको मोटिवेशन मिलने वाला है वीडियो में जो आप गाएं देख रहे हैं इसकी खासियत ये है कि आज इस गाएं को ब्याए हुए 13 महीने हो चुके हैं इसकी लास डिलिवरी उननतिस बारा दो हजार बाईस को हुई थी और उससे भी खास चीज ये है कि ये गाएं आज पाच मंत की प्रेगनिट भी है गाएं की मिलकिंग दिखाने का मंतव कहीं भी गाएं को या गाएं के बचडे या बचडी को सेल करना नहीं है केवल और केवल आपको मोटिवेशन देना है तो क्रिपया मोटिवेशन लेने के रूप में वीडियो को देखें अगर आपको हमारा गाएं के प्रति समर्पन पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो इसको अपने साथी मित्रों के साथ शेयर भी ज़रूर करें आम तोर पर हमारी गवशालाओं में गाएं 8-9 महीने का लेक्टेशन पिरियोड रखती है और 8-9 महीने का लेक्टेशन पिरियोड होने के बावजूद वो गाएं जब ड्राई होती हैं तो उनका दूद मैक्सीमम 2-3 लीटर पर डेका होता है इसलिए सबसे पहले ध्यान रखने लाइक चीज ये है कि जब भी हम बुल सेलेक्शन या गाएं की सेलेक्शन करते हैं तो हमें पीक मिल्क को एक साइड रख देना है क्योंकि पीक मिल्क दिखाकर बहुत सी धोकादड़ी हमारे समाज के अंदर गवपालन के अंदर हो रही है तो हमेशा अपना जो ध्यान है वो लॉग लेक्टेशन के उपर रखें क्योंकि आज ये गाएं 13 महिने की ब्याई हुई होने के बाद और 5 महिने की प्रेगनेट होने के बाद भी अप्रॉक्सिमेट दिन का 8-9 लिटर दूद परफॉर्म कर रही है और अगर इसकी खुराग की बात करूं तो ये गाएं चरने के लिए पहाडों में या जंगलों में जाती है चर के आती है थोड़ा बहुत इसको कंसेंट्रेटेड फीड मिलता है उसके बाद का ये परफॉर्मेंस मैं आपको बता रहा हूँ और पीक मिल्क की बात करूं तो पीक मिल्क भी इसका 18-20 लिटर को बड़े आराम से टच करता है गाएं की खुराग बताने के बाद मैं जो सबसे जरूरी चीज है जहां पे आपका ध्यान केंद्रित करना चाहता हूँ वो है गाएं की सबसे बड़ी खासियत उसका जेनिटिक्स उसका जीन जिसके अंदर दूद है इसलिए ये गाएं परफॉर्म कर पा रही है और इस जीन को कैसे डेवलप किया गया एक प्रूवन बुल को यूज़ करके अगर आप अपने फार्म के अंदर अच्छे जेनिटिक्स को लाना चाहते हैं अच्छी परफॉर्म करने वाली गाएं पैदा करना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो है वो है प्रूवन बुल अगर आप प्रूवन बुल्स को यूज़ नहीं करेंगे तो आपको सालो साल लग जाएंगे ऐसी गाएं को तियार करने में और अगर आपकी गाएं के अंदर दूद नहीं है तो आप कितना भी काजू बदाम सुरन भसम या कितनी भी खुराग गाएं को दे लीजिए गाएं परफॉर्म नहीं कर पाएगी वो अपनी बॉड़ी के उपर फैट चड़ाती जाएगी परंतु दूद में उसको कनवर्ट करने की जो शमता है वो उसके अंदर कभी भी नहीं आ सकती इसलिए दोस्तों आपके चरनों में फिर से एक बेंती करता हूँ कि जब भी आप AI करवाएं तो अच्छे बुल से करवाएं जिस बुल का प्रॉपर रिकॉर्ड आपको पता हो जिस बुल की बच्छडियां आपने मिल्क में देखी हो और अपने फार्म को स्टेंड करने के लिए उससे मुनाफ़ा लेने के लिए सीमन में इन्वेस्ट कीजिए अगर सीमन महंगा है तो उसके लिए रोना बंद कीजिए और अच्छे सीमन को यूज करके अपने फार्म को अपनी गवशाला को समर्थ बनाईए मैं भारत की हर गउशाला में सती जैसी परफॉर्म करने वाली गाएं देखना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि ऐसी अच्छी गाएं हमारे पूरे भारत वर्ष में पैदा हो ताकि आज के समय में गाएं की हो रही बेकदरी उनकी दर्दनी अहालत को रोका जा सके गाएं की दुबारा से सेवा शुरू हो गाएं को मा कहा है तो उसको मा वाली रिस्पेक्ट भी मिले केवल गाएं को मा बोल देने से या उसको नमशकार कर देने मतर से आपके पुन्न नहीं बढ़ेंगे और गाएं की सेवा नहीं होगी अगर आप गायों को बचाना चाहते हैं तो आपको कुछ सक्त कदम उठाने होंगे जिसमें गायों का अच्छा जनेटिक्स और प्रूवन बुल्स की साहता लेनी होगी और दोस्तो अब गाये की मिल्किंग कम्पलीट हो चुकी है और हम देखते हैं गाये ने कितना मिल्क पर्फॉर्म किया सती ने अप्रॉक्सीमेट चार लिटर दूद एक समय का पर्फॉर्म किया है और दिन का आठ लिटर के करीब सती तेरा महिने की ब्याई हुई है और पांच महिने की प्रेगनेंट भी है तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें और अपने साथी मित्रों के साथ वीडियो को शेयर करना बिलकुल भी न भूलें